अपनी हाजिर जवाबी के जरीए देश क्या दुनिया को भी हसा हसा कर लोटपोट कर देने वाले कपिल शर्मा जो अपसर अपनी ओडिन्स को भी ट्रोल करते नजराते हैं आज ऐसा मौका आया जो वो खुद ही ट्रोथ हो गए जी हाँ और कोई भी ऐसा है जो आज के दौर के कॉमेडी के किंग माने जाने वाले कपिल शर्मा की भी बोलती बंद कर सकता है दरसल अपने फेमिस शो दे कपिल शर्मा शो में इस हफते पौराणिक सीरिल महा भारत के कराकार नजराने वाले हैं इसके लिए कपिल शर्मा ने ट्वीट किया था जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है और कपिल शर्मा को उसके एक से बढ़कर एक जवाब भी मिल रहे हैं ट्वीट में कपिल शर्मा ने लिखा कपिल शर्मा के इस ट्वीट पर जहां धेरो लोग धेरो सवाल पूछ रहे हैं तो वहीं नई महा भारत में भीशुगा किरदार में भाने वाले आक्टर आरफ चौधरी ने कपिल शर्मा के ट्वीट का बेहद ही मज़ेदार अंदाज में जवाब दिया है आरफ चौधरी ने लिखा हमें तो नहीं बुलाया आपने प्रभाश अंकर नाम की यूजर ने लिखा आप तो बेस्ट है हमारे लिए हमें लगा आप ही आ रहे हैं अनुच शर्मा ने लिखा भीश्म पितामा को तो सबसे पहले बुलाना होगा सिमांत नारजारी ने लिखा दुख जिता रहे एकता कपूर की भीश्म को नहीं बुला रहे दूरदर्शिन वाले मुकेश खन्ना का भीश्म इसके अलावा जो सवाल पूछने के लिए लोग कपिल शर्मा को कमेंट कर रहे हैं उसमें भावना माथुर ने पूछा एक सवाल अरजुन जी से उन्होंने कैसे मैनेज किया वेन ही प्लेट ब्रिहन लला बाबुला थोरी ने लिखा कपिल जी नमस्कार मेरा कोई सवाल नहीं है बस हो सके तो मेरी तरफ से उन्हें इतना कह देना आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अपने किरदार इतनी खुबसूरती से निभाने के लिए कि हम आज भी उन्हें उनके असली नाम से कम और महाभारत के उनके किरदार के न शर्मा से एक से बढ़कर एक सवाल पूछने के लिए कहा जा रहा है। अब देखते हैं कि आपके इन सवालों में से कौन-कौन से सवालों को कपिल शर्मा अपने शो में पूछते हैं और कितने सवाल एरिटिंग के वक्त काट दिये जाते हैं। आप हमें कमेंट करके बताएं कि अगर आपको मौका मिलता तो आप बियार चोप्रा वाली महाभारत के किरदारों में से किस से आखिर कौन सा सवाल पूछते और क्यूं?